Om Sai Ram welcome to Sai Samarpan channel. मैं हूं आपके साथ में विन्नी और आज मैं आपसे बात करने आई हूं कि हम सबकी ज़िंदगियों में ना बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारी परेशानियां हैं, लेकिन क्या सिर्फ शिकायत करके हम समस्याओं से बच सकते हैं? नहीं ना। अगर हम जिम्मेदारी उठाएंगे ना तो ज़रूर हम उस समस्या का समाधान ज़रूर ढूंढ लेंगे। सबकी ज़िंदगी में कोई ना कोई परेशानी ज़रूर होती है, सबके लाइफ में प्रॉब्लम है, लेकिन अगर हम शिकायतें करने से अच्छा उन चीज़ों पर अगर काम करना शुरू कर देंगे, उसका सोल्यूशन निकालना शुरू कर देंगे, समाधान निकालना शुरू कर देंगे ना, ज़्यादा चिंता अगर हम समस्या की नहीं समाधान पर करेंगे ना, ज़्यादा सोचेंगे उस बारे में, तो हम उसका सही सोल्यूशन निकाल पाएंगे। एक सही ढंग से कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकलेगा। तो चलिए आइए, इस पर मैं आज छोटी सी आपको कहानी सुनाऊंगी और आपको समझ आएगा कि हमें किस तरह से अपने ऊपर और अपनी समस्याओं पर काम करना चाहिए। तो दोनों लकड़हारे थे, एक का नाम था सुखिया और एक का नाम था दुखिया। तो रोज़ की तरह वो जंगल में लकड़ियाँ काटने जाते थे। तो एक दिन जब वो पहुँचते हैं तो वो देखकर हैरान रह जाते हैं कि रात ही रात में ना जो लकड़ी के तस्करे होते हैं ना, वो पूरा जंगल साफ कर कर ले गए, सारे पेड़ वो काट कर बड़े बड़े ट्रकों में भरकर लकड़ियाँ ले गए। और उस वक्त ना नेचुरल सी बात है, जब वो दोनों गए तो वो इतना हैरान हो गए देखकर, इतना दुखी हो गए। और जो दुखिया था ना वो तो बहुत ही ज़्यादा नाराज़ हो गया और वो बोलने लगा सुखिया से कि मैं गांव में जाऊंगा और एक एक व्यक्ति को इस घटना के बारे में बताऊंगा और इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करूंगा। तो सुखिया ने कहा कि तुम घर चलो, मैं आता हूँ। लेकिन जो दुखिया था वो और भी गुस्सा हो गया कि अरे तुम्हें समझ नहीं आता कि इतना सब कुछ हो गया और इतना सब कुछ घटित हो गया, उसके बावजूद भी तुम यहाँ रुकना चाहते हो। तुम इसके बारे में गांव वाले से कुछ नहीं कहना चाहते, इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करना चाहते। तो उस वक्त सुखिया ने कोई जवाब नहीं दिया। तो दुखिया जो था वो गुस्से में गांव में आता है और गांव में आके गांव के मुखिया से बात करता है और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करने को कहता है। और गांव में घर घर जाके इस घटना के बारे में हर एक गांव वाले को बताता है कि जंगल में क्या घटना घटित हुई। लेकिन साथ ही साथ वो सुखिया की बुराई भी करता है कि देखो इतना कुछ हो जाने के बावजूद भी ना सुखिया जो है वो हाथ पे हाथ रखकर बैठा हुआ है, वो कुछ भी नहीं कर रहा। तो दुखिया एक एक गांव वालों के पास जाता और सुखिया की भी साथ में बुराई करता और जंगल के बारे में जो घटना घटित हुई वो सबको एक एक गांव वाले को बताता था। सुबह से शाम हो चुकी थी, लेकिन वो हर एक घर में जाके हर गांव वाले को बोलता कि उनके खिलाफ कार्रवाई करते हैं। लेकिन गांव वाले भी करते क्या, वो सिर्फ सुनते थे और सुनकर उसे तसल्ली देकर और अपने काम पर निकल जाते थे।
लेकिन वो सुबह से शाम तक परेशान हो गया, उसका साथ कोई भी नहीं दे रहा था। तो अगले दिन सुबह वो सुखिया के घर पहुँचता है और सुखिया से कहता है कि मैं कोतवाली जा रहा हूँ शिकायत दर्ज कराने, तुम मेरे साथ चलो। तो सुखिया ने बोला कि अभी मैं थोड़ा व्यस्त हूँ, दोपहर तक चलेंगे। तो वो और ज़्यादा गुस्सा हो गया दुखिया कि इसको अभी भी समझ नहीं आ रहा कि जंगल में इतनी बड़ी घटना घटित हुई है, उसके बावजूद भी ये कुछ करने को तैयार नहीं है। लेकिन दुखिया वहाँ से गुस्सा होकर फिर चला गया, फिर से नाराज़ हो गया सुखिया से। फिर तीसरे दिन परेशान होकर, दुखी होकर ना वो दोबारा से सुखिया के घर पर आता है और उसने सोच लिया तीसरे दिन कि मैं अब धरना दूँगा, गांधी चौक पर धरना दूँगा, योजना बनाई उसने और ये योजना सोचकर वो सुखिया के घर पहुँचता है। जब वो सुखिया के घर पहुँचता है तो वो पूछता है कि सुखिया है? तो सुखिया का बेटा बोलता है कि नहीं, बापू तो जंगल गए हैं। तो दुखिया सोचने लगा मन ही मन, क्या ये इंसान पागल है? क्या ये व्यक्ति पागल है? ये क्या करने जंगल में गया है? वहाँ तो हमारे मतलब की कोई भी लकड़ियाँ बची नहीं है, तो ये वहाँ पर क्या करने गया है? उसे गुस्सा आ रहा था, दुखिया को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। फिर भी वो सुखिया को देखने के लिए जंगल पहुँचता है। जब वो जंगल पहुंचकर देखता है ना, तो वहाँ सुखिया सारे जंगल की सफ़ाई कर करना नए पौधे लगा रहा होता है। तो दुखिया कहता है कि अरे तुम ये सब करके क्यों अपना समय बर्बाद कर रहे हो? ये सब करने में अभी तो हमें बहुत सारे लोगों को जंगल में घटना घटित जो हुई है उसके बारे में बताना अभी बाकी है, तुम मेरे साथ चलो और ये सब क्या कर रहे हो तुम? तो जो सुखिया था उसने जवाब दिया, मेरे भाई इसलिए तो कर रहा हूँ, इससे शायद मेरे पौधे वापस आ जाएँगे, लेकिन शिकायत करने से नहीं आएँगे। तो इस कहानी से हमें क्या प्रेरणा मिलती है, हमें क्या सीख मिलती है कि हमें हमेशा चाहे ज़िंदगी में कितना बुरा से बुरा क्यों ना हो जाए, लेकिन अगर हम अपनी समस्याओं पर काम करना शुरू कर देंगे, उनका समाधान निकालना शुरू कर देंगे, लोगों से कहना बंद कर देंगे ना, और अपने सॉल्यूशंस खुद ही ढूंढना शुरू करेंगे, खुद ही समस्या का समाधान करेंगे ना, अपने साइंस से बोलेंगे, तो डेफिनेटली आपके समस्याओं का समाधान होगा। लेकिन हम सबको आसान क्या लगता है? शिकायतें करना। शिकायतें करना सिर्फ एक हद तक सही है, तो क्या सिर्फ शिकायतें करना ही सोल्यूशन है? नहीं ना। अगर हमारी ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम है, अगर हम किसी और को जाके कहेंगे तो क्या वो हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा? नहीं, कभी नहीं कर सकता। तो शिकायतें करना ना बहुत आसान है। अगर आप अपनी समस्या को ख़त्म करना चाहते हो, उनका हल ढूंढना चाहते हो ना, तो ज़िम्मेदारी उठाओ अपनी समस्याओं पर काम करने की। फिर देखना आप जटिल से जटिल समस्याओं से भी बाहर निकल जाओगे। वो हिम्मत आपके अंदर होनी चाहिए कि अगर आपके लाइफ में प्रॉब्लम है, कुछ बहुत बुरा आपके साथ हो रहा है ना, या कुछ भी, तो अगर आप उसे सुलझाने का एक कदम आगे बढ़ाएँगे ना, तो आप समस्याओं का समाधान आसानी से निकाल सकते हो। आपको समाधान मिल जाएगा, डेफिनेटली मिल जाएगा।
मेन चीज़ ये है कि हम क्या करते हैं, अगर हमारे लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम है ना तो हम क्या करते हैं, शिकायतें करना उसे आसान समझते हैं। किसी को कहना, अपने दुख दर्द बांटना तो सही है, वो भी सिर्फ ऐसे इंसान के साथ जो आपके विश्वास के लायक हो, लेकिन हर किसी को बताना भी सही नहीं होता। और क्या अगर हम किसी को बता देंगे अपनी प्रॉब्लम के बारे में तो क्या वो हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा? एक हद तक कोई कर सकता है, लेकिन हमेशा करे ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो हमें हमेशा अपनी प्रॉब्लम्स को खुद सुलझाना चाहिए अपने बिहाफ पर। तो हमें हमेशा ना चिंता नहीं करनी। आपके लाइफ में अगर कोई प्रॉब्लम है ना तो उसके बारे में सोच सोच कर अपने आप को परेशान करने से बेटर है कि आप उस चीज़ का सोल्यूशन निकालो। उस चीज़ के बारे में सोचो कि मैं इस समस्या से कैसे बाहर निकल सकता हूँ। ऐसा नहीं है कि कोई सोल्यूशन है ही नहीं, सोल्यूशन डेफिनेटली होता है। अगर आपके चारों दरवाजे बंद है ना तो कहीं ना कहीं एक दरवाज़ा ज़रूर खुला होता है। क्योंकि हम क्या करते हैं, टेंशन में आके ना इतना अपने आप पे बर्डन डाल लेते हैं कि हमें सोल्यूशन सामने होता है पर नज़र नहीं आ रहा होता, रास्ता सामने होता है पर समझ नहीं आ रहा होता। तो इसलिए कहते हैं ना, ज़्यादा सोचोगे तो जो चीज़ करना चाहते हो वो भी नहीं कर पाओगे। तो इसलिए ज़्यादा सोचना बंद करो, बल्कि अपने माइंड को इतना फ्रेश रखा करो, इतना ताज़ा रखा करो कि अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसका सोल्यूशन निकालो। और जो प्रॉब्लम आपके हाथ में ही नहीं है, जिस पर आप कुछ नहीं कर सकते, तो उसको साईं पर छोड़ दो। साईं से कह दो कि साईं आपको संभालना है, आपको करना है, फिर देखना साईं है ना वो करेंगे। लेकिन आपको टेंशन नहीं लेनी। मेन चीज़ है, अगर आप टेंशन लोगे तो आपके स्वास्थ्य पर बहुत अफेक्ट पड़ेगा, जो आपके लिए सही नहीं है। बल्कि अगर आप अपने समाधान पे काम करेंगे, अपने सॉल्यूशंस पे काम करेंगे ना, तो डेफिनेटली आप आज नहीं तो कल उस प्रॉब्लम से बाहर आ जाएंगे, डेफिनेटली आएंगे। साईं के भरोसे रहिए, साईं पर विश्वास कीजिए, साईं हमेशा आपके साथ हैं और हमेशा आपको बाहर निकालेंगे। तो इस कहानी से हमेशा आपको यही सीखने को मिलता है कि अपने सॉल्यूशंस पर ध्यान दीजिए, अपने समाधान पर ध्यान दीजिए, ना कि शिकायतें करने पर। क्योंकि अगर आप दुनिया से कहेंगे ना तो दुनिया ध्यान नहीं देगी, जैसे वो गांव वाले नहीं दे रहे थे। वो आपको सिर्फ सिंपैथी देंगे, वो आपका कभी भी हेल्प नहीं करेंगे। बहुत ही कम लोग होते हैं जो हेल्प कर देते हैं, लेकिन हर कोई नहीं करता। तो इसलिए ना हमेशा अपने ऊपर भरोसा रखिए, अपने साईं पर भरोसा रखिए और हमेशा अपनी प्रॉब्लम्स को खुद सॉल्व करना सीख जाइए। और आपके अंदर हिम्मत है, आप अपनी हिम्मत को पहचानिए। आपके अंदर वो शक्ति भी है, वो ताकत भी है, वो जीतने की शक्ति है और आप जीतोगे, डेफिनेटली जीतोगे। सबके अंदर, हम सबके अंदर शक्ति है, कोई स्पेशल नहीं है, भगवान ने सबको सेम बनाया है। तो हमेशा अपने ईश्वर पर भरोसा रखिए और मेन अपने आप पर रखिए। सबसे फर्स्ट अपने आप पर ट्रस्ट करना है, दूसरा अपने भगवान पर ट्रस्ट करना है। फिर देखना आप बाहर निकल जाओगे। चाहे लाइफ में कितनी बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम क्यों ना हो, आप उसको फेस कर लोगे, डेफिनेटली करोगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं लूँगी समाप्ति। अगर आपके कोई अनुभव है तो स्क्रीन पे चल रहे नंबर पर आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम साई राम, जय साई राम।